हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ITI Welder के बारे में। पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि ITI Welder कहाँ से करें और सबसे अच्छा ITI Welder किस इंस्टीट्यूट से अच्छा होगा, प्राइवेट या फिर गवर्नमेंट। आज हम आपको बताएंगे गवर्नमेंट welder jobs and इसके अतिरिक्त हम आपको बताएंगे प्राइवेट सेक्टर में कौन-कौन सी कंपनी आपको सबसे ज़्यादा सैलरी पे करती हैं। हम सबसे पहले बात करेंगे मारुति सुजुकी कंपनी की, क्योंकि यह इंडिया की ऐसी कंपनी है जो स्टूडेंट को आईटीआई करने के बाद सबसे ज़्यादा सैलरी पे करती है। यानी जो आईटीआई करते हैं स्टूडेंट, उनको जो सैलरी मिलती है, सबसे ज़्यादा सैलरी मिलती है, वो है कंपनी है, उस कंपनी का नाम है मारुति सुजुकी। क्योंकि मारुति सुजुकी सबसे ज़्यादा सैलरी पे करने वाली कंपनी है। इसके होल्ड में बाकी कोई कंपनी नहीं है जो ITI Apprentice और आईटीआई करने के बाद, अप्रेंटिस करने के बाद टी डब्ल्यू वन करवाती है और टी डब्ल्यू टू करवाती है, टी डब्ल्यू थ्री करवाती है। जो बंदा, जो व्यक्ति इन तीनों स्टेजों को पूरा कर लेता है, उसकी परमानेंट करने की भी संभावना कंपनी की तरफ से होती है। आपको बता दें कि अब जो व्यक्ति ITI Welder करता है और मारुति सुजुकी में जब उसकी अप्रेंटिस जॉब लगती है तो उसको सैलरी क्या मिलती है? हाँ दोस्तों, उसको सैलरी मिलती है सोलह हज़ार। कितना? सोलह हज़ार। जो स्टूडेंट अप्रेंटिस करने के बाद टी डब्ल्यू वन में जाता है, किसमें? टी डब्ल्यू वन में जाता है, उसको सैलरी बनती है अट्ठाईस हज़ार रुपये सैलरी पर महीना मिलेगी। इसके अतिरिक्त वहाँ पर मेडिकल सुविधा की जो मिलती है वो अतिरिक्त है और एक टाइम कैंटीन की सुविधा भी मिलती है। सेकंड नंबर पर आती है JBC company. JBC company apprentice करने वाले अभ्यर्थी को लगभग चौदह हज़ार रुपये देती है और जो व्यक्ति अप्रेंटिस करने के उपरांत जेबीसी कंपनी में जाता है उस व्यक्ति के लिए जो सैलरी होती है वह है अठारह हज़ार।
थर्ड नंबर पर आती है Honda company. Honda company apprentice करने पर देती है चौदह हज़ार रुपये और टी डब्ल्यू करने पर देती है बाईस हज़ार रुपये। इसके उपरांत वहाँ पर आपको मेडिकल की सुविधा भी मिलेगी। फोर्थ नंबर पर आती है Hero company. Hero company apprentice करने पर देती है बारह हज़ार रुपये और टी डब्ल्यू करने पर देती है आपको लगभग अठारह हज़ार रुपये। इसके अतिरिक्त आप Bharat heavy electric limited company यानी भारत सरकार की एक इकाई है, जिसमें आप कंपनी में उसमें भी जा सकते हैं, जहां पर आपको अप्रेंटिस करने पर मिलेगी सैलरी लगभग अठारह हज़ार और रेगुलर उस परमानेंट होने पर आपको सैलरी मिलेगी लगभग पच्चीस हज़ार। इसके अतिरिक्त आप रेलवे में जा सकते हैं, जहां पर आपको सैलरी मिलेगी सोलह हज़ार और परमानेंट होने पर सैलरी मिलेगी पच्चीस हज़ार। इसके अतिरिक्त आप स्टेट लेवल पर होने वाली भर्तियों में भी अपना इनरोलमेंट करवा सकते हैं।